नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं Panyal Study. लास्ट वीडियो से हमने एक सीरीज स्टार्ट की है जिसमें हम डिस्कस कर रहे हैं लेटेस्ट एग्ज़ाम जो भी 2021 में हो रहे हैं। जनवरी और फरवरी की कुछ एग्ज़ाम ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं, तो उसी सीरीज़ में हम आपके लिए एक और एग्ज़ाम लेके आए हैं ताकि आने वाले जो भी आपके एग्ज़ाम हैं, चाहे जोआ आईटी का है या कोई भी एग्ज़ाम आपका होने वाला है, तो उसकी आप अच्छे से तैयारी कर सको। तो आज जो हम एग्ज़ाम डिस्कस करने वाले हैं ये रहेगा इलेक्ट्रीशियन का। तो बात करें इस एग्ज़ाम की, तो इसका जो पोस्ट कोड है वो है आठ सौ उनहत्तर। और एग्ज़ाम डेट की बात करें तो ये एग्ज़ाम हुआ है 10 फरवरी 2021 को, लेटेस्ट एग्ज़ाम है। तो अगर आपको इस एग्ज़ाम की पीडीएफ चाहिए तो आप हमें ज्वाइन कर सकते हो हमारे टेलीग्राम चैनल पे। जितने भी लेटेस्ट या फिर ओल्ड क्वेश्चन पेपर है वो हम अपने टेलीग्राम चैनल पे डालते रहते हैं। आप वहाँ पे जाइए, हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन करके रखिए, वहाँ पे आपको लेटेस्ट नोटिफिकेशन मिलती रहेगी। साथ ही साथ हमारे क्विज भी चलते रहते हैं और कोई भी एग्जाम होता है उसकी पीडीएफ और जो ऑफिशियल आंसर की है वो भी आपको वहाँ पे देखने को मिल जाएगी। और हमारे टेलीग्राम चैनल का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो एग्ज़ाम डिस्कस करने से पहले मैं थोड़ा सा इस एग्ज़ाम के बारे में आपको मार्क्स डिस्ट्रीब्यूशन बता देता हूँ कि किस तरह से जो क्वेश्चन है इसमें वो डिस्ट्रीब्यूट किए गए हैं सब्जेक्ट वाइज। तो सबसे पहले बात करते हैं हिमाचल जीके की। तो हिमाचल जीके के टोटल इसमें 15 क्वेश्चन पूछे गए हैं। बात करें रीजनिंग की, तो रीजनिंग के जो टॉपिक है वो आपकी सेम ही रहते हैं जैसे पूछे जाते हैं हमीरपुर बोर्ड के द्वारा। तो चार क्वेश्चन उसके पूछे गए हैं। बाकी जब मैं क्वेश्चन डिस्कस करूंगा तो आपको वहाँ पे आइडिया लग जाएगा किस तरह के क्वेश्चन इसमें पूछे गए हैं। उसके बाद बात करें इंडियन हिस्ट्री की, तो इंडियन हिस्ट्री की इसमें छः क्वेश्चन पूछे गए हैं। बात करें इंडियन पॉलिटी की, तो इंडियन पॉलिटी के चार क्वेश्चन इसमें पूछे गए हैं। और उसके बाद बात करें इंडियन जियोग्राफी की बात करें तो इंडियन जियोग्राफी के इसमें पांच क्वेश्चन पूछे गए हैं। इंडियन और वर्ल्ड जियोग्राफी मिक्स होती है। उसके बाद बात करें इंडियन इकोनॉमिक्स की, तो इंडियन इकोनॉमिक्स उतना खास आती नहीं है, दो ही क्वेश्चन इसमें पूछे गए हैं। जनरल साइंस की बात करें तो जनरल साइंस में इसके पांच क्वेश्चन पूछे गए हैं। जनरल साइंस में आपके पास बायो आ जाता है, फिजिक्स, केमिस्ट्री, ये टॉपिक इसमें आ जाते हैं। उसके बाद बात करें करंट अफेयर की, तो करंट अफेयर इसमें तीन करंट अफेयर पूछे गए हैं और कौन से मंथ के करंट अफेयर पूछे गए हैं वो हम आगे डिस्कस करेंगे, इसलिए वीडियो को पूरा देखें तो ही आपको समझ आएगा कि इस तरह से जो नए एग्जाम हो रहे हैं उनका पैटर्न किस तरह से फॉलो किया जा रहा है। उसके बाद हिंदी के तीन क्वेश्चन और इंग्लिश के तीन क्वेश्चन इसमें पूछे गए हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं फर्स्ट क्वेश्चन के साथ। हमारे पास पहला सेक्शन है हिमाचल जीके का। तो क्वेश्चन क्या है, the state animal of Himachal Pradesh is. Himachal Pradesh का राजकीय पशु कौन सा है?
तो करेक्ट आंसर इसका ऑप्शन बी स्नो लेपर्ड, बर्फीला तेंदुआ। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? The area of Himachal Pradesh to the total area of India is approximately Himachal Pradesh का क्षेत्रफल भारत के कुल क्षेत्रफल का कितना प्रतिशत है? तो क्वेश्चन नंबर दस का आपके पास करेक्ट आंसर ऑप्शन बी ये कितना है? एक दशमलव सात परसेंट। हिमाचल पूरे इंडिया का एक दशमलव सात परसेंट भाग है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर ग्यारह क्या है? The scheduled tribe population of Himachal Pradesh as per census 2011 is 2011 की जनगणना के अनुसार हिमाचल प्रदेश की जो अनुसूचित जनजाति है उसकी आबादी कितनी है? ग्यारह का करेक्ट आंसर ऑप्शन ए ये है पाँच दशमलव सात एक परसेंट। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? Ratnapur Dhar is located in which district of Himachal Pradesh? Ratnapur Dhar Himachal Pradesh के किस ज़िले में स्थित है? तो बारह का आपके पास करेक्ट आंसर ऑप्शन डी ये है आपके बिलासपुर में, और जो भी आंसर रहेंगे वो रहेंगे एज पर ऑफिशियल आंसर की। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? मणिमहेश यात्रा इसे, मणिमहेश यात्रा ये किस तरह का मेला है? तेरह का आपके पास करेक्ट आंसर ऑप्शन बी ये है स्टेट फेयर, राजकीय मेला है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? Former chief minister professor Prem Kumar Dhumal belongs to which district of Himachal Pradesh? पूर्व जो मुख्यमंत्री हमारे थे प्रोफेसर प्रेम कुमार धूमल, ये हिमाचल प्रदेश के किस ज़िले से संबंध रखते हैं? तो ऑप्शन सी हमीरपुर इसका करेक्ट आंसर है। Next, Nagni fair is celebrated in which district of Himachal Pradesh? Nagni Mela Himachal Pradesh के किस ज़िले में आयोजित है? तो पंद्रह का आपके पास करेक्ट आंसर ऑप्शन है कहाँ होता है? कांगड़ा में। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर सोलह क्या है? Lingti valley is situated in which district of Himachal Pradesh? Lingti घाटी हिमाचल प्रदेश के किस ज़िले में स्थित है? तो सोलह का option C Lahaul Spiti correct answer इसका। ये कहाँ है? लाहौल एंड स्पीति में। Next, oldest democracy in in the world is, विश्व का सबसे पुराना जो लोकतंत्र है वो कहाँ पे है? तो ये है आपका मलाना में। तो क्वेश्चन नंबर सत्रह का करेक्ट आंसर ऑप्शन है मलाना। नेक्स्ट आपके पास क्वेश्चन क्या है? क्वेश्चन नंबर अठारह क्या है? The town of Chamba was founded by, Chamba नगरी किसके द्वारा बसाई गई थी? अठारह का correct answer option C Sahil Varman के द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? क्वेश्चन नंबर उन्नीस क्या है? Who was the first lieutenant governor of Himachal Pradesh? Himachal Pradesh के प्रथम उपराज्यपाल कौन थे? तो इसका आपके पास करेक्ट आंसर है option A, major general M S Himmat Singh. तो major general M S Himmat Singh Himachal Pradesh के पहले लेफ्टिनेंट गवर्नर थे। Next, the production capacity of Dehar hydroelectric project in Himachal Pradesh is. Himachal Pradesh की डहर जलविद्युत परियोजना का जो उत्पादन क्षमता है वो कितनी है, कितने मेगावाट तक ये जनरेट कर पाता है? तो बीस का करेक्ट आंसर ऑप्शन ए एक सौ पैंसठ मेगावाट तक। और कमेंट करके बताएँ कि ये कौन सी डिस्ट्रिक्ट में पड़ता है, क्योंकि ये क्वेश्चन भी काफ़ी बार पूछा गया है और रिपीट भी हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, द बुक वैदिक आर्य और हिमाचल is written by. तो ये पुस्तक वैदिक आर्य और हिमाचल किसके लेखक कौन है? क्वेश्चन नंबर इक्कीस का आपके पास क्वेश्चन नंबर इक्कीस का ऑप्शन है एम आर ठाकुर, इसका करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर बाईस के है, tribal museum is located at which place in Himachal Pradesh. जनजातीय जो संग्रहालय है हिमाचल प्रदेश के किस स्थान पर स्थित है? तो option C Keylong correct answer इसका। नेक्स्ट हमारे पास क्वेश्चन है रीजनिंग के। तो फर्स्ट क्वेश्चन क्या है, in a certain code mouse is written as P R U Q C. तो उसी कोड में शिफ्ट को किस तरह से हम लिख सकते हैं? तो इसमें सिंपली क्या किया गया है, जो फर्स्ट आपके पास दो लेटर है माउस वर्ड में, उनमें दो लेटर को प्लस किया गया है अल्फ़ाबेट सीरीज में, ठीक है। एम में अगर दो लेटर अल्फ़ाबेट सीरीज में प्लस करते हैं तो आपके पास आ जाएगा पी, ओ में अगर दो लेटर प्लस करते हैं तो आपके पास आ जाएगा आर, ठीक है। और जो आपके पास बीच का लेटर है यहाँ पे उसको एज it is लिख देना है, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट आपके पास दो लेटर बच जाते हैं, उसमें आपको क्या करना है, माइनस एक करना है लेटर को अल्फ़ाबेट सीरीज में। तो एस से आपके अगर एक लेटर माइनस करते हो तो आपके पास आंसर आ जाएगा क्यू, और ई से एक लेटर माइनस करते हो तो आपके पास आंसर आ जाएगा सी, ठीक है। तो जैसे ई आपके पास है, माइनस किस तरह से आपको करना है, तो ई से पहले आपके पास आता है डी, तो डी को आपने माइनस कर दिया, एक लेटर माइनस कर दिया, तो उससे पहले वाला जो लेटर है वो आपको लिखना है, तो इसलिए हमने ई की जगह क्या लिख दिया, सी। तो I hope आपको थोड़ा सा यहाँ पे क्लियर हो गया। तो उसी तरह हम शिफ्ट को कैसे लिखेंगे, पहले जो आपके पास दो यहाँ पे लेटर है उनमें प्लस टू अल्फ़ाबेट करने हैं और नेक्स्ट वाले को लिखना है, सेंटर वाले को आपको एज it is लिखना है और नेक्स्ट जो दो लेटर आपके पास है उसमें आपको माइनस वन लेटर करना है, एक लेटर जो उसके पीछे वाला है उसको हटा के नेक्स्ट लेटर को लिखना है, ठीक है। तो ट्वेंटी फोर का आपके पास जो यहाँ पे करेक्ट आंसर रहेगा वो रहेगा ऑप्शन बी।
वी के I D R. तो जैसे आपके पास सबसे पहले यहाँ पे क्या था एस, एस में अगर दो लेटर आप प्लस करोगे, एस के बाद क्या जाता है टी यू, दो लेटर प्लस कर दिए तो इनको आपको स्किप करना है, नेक्स्ट लेटर को लिखना है, तो वी आपके पास पहला आ जाएगा। उसके बाद एच के बाद, एच के बाद अगर दो लेटर का प्लस कर दोगे, एच के बाद कहता है आई जे, दो लेटर प्लस कर दिए, उनको आपको स्किप करना है, थर्ड लेटर आपके पास आ जाएगा के, वो आपको यहाँ पे लिखना था। सेंटर वाले को एज it is लिख दिया, उसके बाद एफ से एक लेटर को माइनस कर दिया यानी ई को माइनस कर दिया तो आपके पास क्या आ जाएगा डी, वैसे ही टी में माइनस किया तो आर आ जाएगा। तो I hope आपको थोड़ा सा यहाँ पे क्लियर हो गया, बाकी आप इसको खुद सॉल्व कीजिए, आपको पता लग जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, missing term in the number series, तीस, अठासठ, एक सौ तीस, दो सौ बाईस, यहाँ पे आपके पास क्वेश्चन मार्क है, पाँच सौ बीस, सात सौ अठतीस, ठीक है। तो चलिए इसको थोड़ा सा सॉल्व करते हैं। इसमें आपके पास क्या है, जो नंबर सीरीज है वो किस तरह से बनी है। पहले क्या है, तीन का क्यूब प्लस तीन, उसके बाद क्या करना है, चार का क्यूब प्लस चार, पाँच का क्यूब प्लस पाँच, नेक्स्ट क्या होगा, छः का क्यूब प्लस छः। तो तीन का क्यूब प्लस तीन करोगे तो आपके पास आंसर आ जाएगा तीस, चार का क्यूब प्लस चार करोगे तो आपके पास आंसर आ जाएगा सिक्सटी एट, उसके बाद पाँच का क्यूब प्लस पाँच करोगे तो आपके पास आंसर आ जाएगा एक सौ तीस, उसके बाद नेक्स्ट क्या होगा, छः का क्यूब प्लस छः, आंसर आ जाएगा आपके पास दो सौ बाईस। तो नेक्स्ट आपके पास सीरीज में क्या होगा, सात का क्यूब प्लस सात, ठीक है। तो आंसर यहाँ पे क्या रहेगा, तीन सौ पचास, सात का क्यूब आपके पास कितना है तीन सौ तरतालीस प्लस सात क्या आ गया तीन सौ पचास। तो यहाँ पे आपके पास आंसर क्या रहेगा, ऑप्शन सी तीन सौ पचास, ठीक है। तो रीजनिंग जो मैं और भी एग्जाम डिस्कस करता हूँ उसमें मैं मेनली रीजनिंग को डिस्कस नहीं करता, तो उसका मेन रीज़न क्या रहता है, क्योंकि रीजनिंग को अगर आपको सॉल्व करना है जो क्वेश्चन है, ठीक है, तो अगर आपको समझाना है, वैसे करने के लिए काफ़ी इजी क्वेश्चन है, लेकिन आपको समझाना है तो उसके लिए काफ़ी टाइम लग जाता है, उस वजह से वीडियो काफ़ी लंबी बन जाती है। तो कमेंट करके ये चीज़ ज़रूर मेंशन करें कि नेक्स्ट अगर मैं कोई भी क्वेश्चन पर डिस्कस करूँ तो उसमें रीजनिंग के आपको डायरेक्ट आंसर बताऊँ या फिर सॉल्व करके बताऊँ, क्योंकि इसमें टाइम काफ़ी लग जाता है रीजनिंग को बताने में। तो ये चीज़ ज़रूर कमेंट करके बताएँ कि रीजनिंग को सॉल्व करना है या फिर डायरेक्ट आंसर बताने हैं। नेक्स्ट ट्वेंटी सिक्स क्या है, missing term in the letter series. Letter series आपके पास यहाँ पे दी गई है, तो इसमें आपको मिसिंग टर्म देखनी है, ठीक है। तो इसमें आपके पास दो पैटर्न फॉलो हो रहे हैं, पहला हो रहा है ए सी बी डी, दूसरा क्या हो रहा है सी ए डी बी, दो पैटर्न आपके पास यहाँ पे फॉलो हो रहे हैं, ठीक है। तो पहले में क्या आएगा आपके पास, यहाँ पे क्या आएगा ए सी, ठीक है, ए सी, तो नेक्स्ट क्या आएगा बी डी, उसके बाद नेक्स्ट आपके पास यहाँ पे पहला खत्म हो गया, ठीक है। तो यहाँ पे मैं लिख देता हूँ साइड में, यहाँ पे नहीं आएगा। तो पहले क्या आ जाएगा ब्लैंक में ए, उसके बाद हो गया सी बी, तो नेक्स्ट ब्लैंक में आपके पास क्या गया डी, पैटर्न आपके पास फॉलो हो रहा है A C B D, next क्या होगा सी ए डी बी, ये पैटर्न फॉलो हो रहे हैं, ठीक है। तो पहले तो आपके पास पैटर्न ये फॉलो हो गया, दूसरा पैटर्न क्या बनेगा यहाँ पे, तो यहाँ पे ब्लैंक आपके पास दिया है, ठीक है, सॉरी यहाँ पे है सी ए ब्लैंक यहाँ पे दिया गया है और यहाँ पे लिखा है बी, तो सी ए यहाँ क्या आएगा डी, तो जैसे मैंने बोला पैटर्न ये फॉलो हो रहा है, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट आपके पास क्या आएगा ए सी बी यहाँ पे दिया है और ब्लैंक यहाँ पे है, तो ए सी पैटर्न क्या फॉलो हो रहा है ए सी बी डी। और उसके बाद लास्ट में आपके पास क्या है, लास्ट आपके पास है A C blank D, A C B D. तो इस तरह से आपके यहाँ पे फॉलो हो रहा है। तो 26 का आपके पास करेक्ट आंसर आएगा option C, A triple D D A चार बार डी बी, तो ये इसका करेक्ट आंसर आएगा 26 का। तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं 27 आपके पास क्या है, in a class of 42 student Mahesh rank is 16 from the bottom, what is his rank from the top. तो देखिए इस तरह की क्वेश्चन मैक्सिमम टाइम हमीरपुर बोर्ड के द्वारा पूछे गए हैं। तो इसके लिए मैंने एक आपको ट्रिक भी सॉल्व की है, ट्रिक भी शेयर की है हमारे टेलीग्राम चैनल पे, अगर आपने नहीं देखी है तो आप देख सकते हो। अभी मैंने अभी 8 बजे के आसपास ही उसे पोस्ट किया है। तो इस तरह की क्वेश्चन आपको सिंपली क्या करना है, total number of student, total number of student minus total student minus जो भी आपके पास रैंक दिया है माइनस रैंक, चाहे वो आपके पास बॉटम से दिया है या फिर अपवर्ड से दिया गया है, ऊपर से दिया है फिर या फिर नीचे से दिया है, ठीक है। तो आपको इस तरह के क्वेश्चन में क्या करना है, टोटल स्टूडेंट माइनस रैंक, चाहे बॉटम से है चाहे टॉप से है, प्लस वन, ठीक है। तो ये आपके पास फॉर्मूला है। तो यहाँ पे आपको अच्छे से नहीं दिख रहा होगा, लेकिन मैंने टेलीग्राम पे अच्छे से शेयर किया है। तो यहाँ पे आपके पास टोटल नंबर ऑफ स्टूडेंट क्या है 42, तो 42 माइनस रैंक का रैंक कितना है इसका 16, और प्लस क्या करना आपको वन, टोटल स्टूडेंट माइनस उसका रैंक प्लस वन, तो फोर्टी टू माइनस सिक्सटीन हो गया ट्वेंटी सिक्स प्लस वन, तो ये ट्वेंटी सिक्स प्लस वन हो गया ट्वेंटी सेवन, तो सताईस इसका आंसर आ गया। तो ये क्वेश्चन मैक्सिमम टाइम पूछा जाता है, तो आपको इसका फॉर्मूला आता है तो आप इजीली इसको सॉल्व कर सकते हो। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी एट क्या है, Bindusara sent Ashoka to quell the rebellion in, Bindusara ने अशोक को विद्रोहियों के दमन के लिए कहाँ भेजा था? तो ट्वेंटी एट का option C Takshashila correct answer इसका। Next, Satavahana empire was founded by, Satavahana जो साम्राज्य था उसे स्थापना किसके द्वारा की गई थी? सीमुखा के द्वारा, तो ऑप्शन बी करेक्ट आंसर इसका। नेक्स्ट आपके पास क्वेश्चन किया question number thirty, the Lingaraja temple is located at, तो लिंगराजा जो मंदिर है वो कहाँ पे स्थित है? ये है आपका भुवनेश्वर में, ऑप्शन ए करेक्ट आंसर इसका। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर थर्टी वन आपके पास क्या है, the battle of Haldighati was fought in, Haldighati का युद्ध कब लड़ा गया था, कौन सी वर्ष में लड़ा गया था? तो पंद्रह सौ छिहत्तर, ऑप्शन बी करेक्ट आंसर इसका। Next, the sultan of which dynasty ruled for the longest time, किस राजवंश के सुल्तानों का राज्यकाल सबसे लंबा था? तो ऑप्शन बी तुगलक डायनेस्टी इसका करेक्ट आंसर है। Next, the joint session of the Congress and Muslim League was held in 1960 at, Congress और मुस्लिम लीग का जो संयुक्त अधिवेशन 1916 में हुआ था वो कहाँ पे हुआ था? तो वो ऑप्शन ए लखनऊ इसका correct answer. Next question number thirty four क्या है, which writ can be issued only against a government official, तो इनमें से कौन सी रिट है जो किसी सरकारी अधिकारी के विरुद्ध जारी की जाती है? तो थर्टी फोर का ऑप्शन बी, तो ये है आपकी मैंडमस। तो मैंडमस एक इस तरह की रिट है जो किसी सरकारी अधिकारी के विरुद्ध जारी की जा सकती है। तो ये जितनी भी रिट्स है, पांच आपके पास रिट्स है, तो ये आती है आर्टिकल थर्टी टू के under. Next, which part of the Indian constitution ensure the social and economic democracy, भारतीय संविधान का कौन सा भाग सामाजिक और आर्थिक लोकतंत्र को आश्वस्त करता है? तो थर्टी फाइव का आपके पास option C directive principle of state policy, राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांत। तो ये आपके पास डीपीएसपी पार्ट फोर में आता है। तो ये जो भाग है ये क्या आश्वस्त करता है? सामाजिक और आर्थिक लोकतंत्र को।
नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? Who appoints and dismisses the gazetted official of the union government तो संघ सरकार की जो राजपत्रित अधिकारी होते हैं, उनकी नियुक्ति या फिर उनकी बर्खास्ती करनी है तो वो किसके द्वारा की जाती है? तो थर्टी सिक्स का ऑप्शन है the president correct answer इसका राष्ट्रपति के द्वारा। Next who presided the joint sitting of the parliament संसद की एक संयुक्त बैठक होती है, यानी जिसमें आपके पास राज्यसभा के मेंबर भी होंगे, लोकसभा के मेंबर भी होंगे तो आपके पास होगी जॉइंट सीटिंग। तो उसे प्रिसाइड कौन करेगा? यानी जब आपने देखा होगा, कभी मीटिंग देखी होगी लोकसभा और राज्यसभा की तो उसमें आगे प्रिसाइडिंग ऑफिसर बैठते हैं, ठीक है? तो उसका संचालन किसके द्वारा किया जाता है? लोकसभा के स्पीकर के द्वारा। तो option C, sorry, option B, speaker of Lok Sabha, correct answer इसका। और जो जॉइंट सेशन है, जॉइंट सीटिंग है पार्लियामेंट की, वो बुलाई जाती है प्रेसिडेंट के द्वारा। तो ये भी आपको पता होना चाहिए। Next, how many days in one year on Mercury? बुध ग्रह पर वर्ष के कितने दिन हैं? तो एक वर्ष में कितने दिन होते हैं बुध ग्रह पे? तो अठतीस का ऑप्शन है अट्ठासी दिन, करेक्ट आंसर इसका। नेक्स्ट नेक्स्ट <clears throat> आपके पास क्वेश्चन क्या है? थर्टी एट हमने बता दिया। थर्टी नाइन क्या है? Which device is use to measure the humidity? तो इनमें से कौन सी डिवाइस यानी प्रयुक्ति हमारे पास है जिसका उपयोग किया जाता है आर्द्रता को मापने के लिए, ह्यूमिडिटी को मापने के लिए? थर्टी नाइन का option B, hygrometer, correct answer इसका। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके पास क्या है? Question number forty, the estuary on the border of India and Pakistan is. Bharat और पाकिस्तान की सीमा पर जो नदी मुख है, एस्टुअरी है, वो कौन सा है? फोर्टी का आपके पास करेक्ट आंसर ऑप्शन बी, उसका नाम क्या है? सर क्रिक, सर क्रिक। ये क्या है? एस्टुअरी है बॉर्डर पे किसके? इंडिया पाकिस्तान के। तो यहाँ पे एक बार क्वेश्चन हमारे पास था, डिवाइस यूज़ करते हैं ह्यूमिडिटी को मेजर करने के लिए। तो कल अगर आपने देखा होगा शाम के टाइम, रात को हिमाचल प्रदेश में क्या आया था, भूकंप आया था, भूकंप के झटके देखे गए थे। तो उसी से रिलेटेड एक क्वेश्चन बनता है कि जो भूकंप का मैग्नीट्यूड है उसे मेजर हम किस स्केल से करते हैं, या फिर आपके पास उसकी इंटेंसिटी है उसे किस स्केल से मेजर करते हैं। ठीक है, अगर बात की जाए मैग्नीट्यूड की, ठीक है, तो मैग्नीट्यूड अगर मेजर करना है उसके लिए हमारे पास होती है रिएक्टर स्केल, रिएक्टर स्केल। और अगर बात करें इंटेंसिटी की, तो अर्थक्वेक की इंटेंसिटी अगर मेजर करनी है, ठीक है, तो उसके लिए हमारे पास होती है मर्सली स्केल, मर्सली स्केल। ठीक है, तो एग्जाम में ख्याल रखिए, अगर आपसे इंटेंसिटी पूछी है तो मर्सली स्केल, और अगर मैग्नीट्यूड पूछा है तो रिएक्टर स्केल। तो काफ़ी लोग इसमें कंफ्यूज हो जाते हैं।
नेक्स्ट आपके पास क्वेश्चन क्या है, which of the following is the highest peak. तो इनमें सबसे ऊंचा शिखर कौन सा है? 41 का ऑप्शन ए नंगा पर्वत करेक्ट आंसर इसका। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, the joint river valley venture of India Nepal is, Bharat और नेपाल की जो संयुक्त नदी घाटी है वो कौन सी है? 42 का ऑप्शन डी कोसी इसका करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट आपके पास क्वेश्चन क्या है, question number 43, the basis of determining dearness allowance to employees in India is, Bharat में कर्मचारियों की महंगाई भत्ते की गणना किस आधार पर की जाती है? जो महंगाई भत्ता दिया जाता है सरकारी एम्प्लॉयर को वो किस बेसिस पे दिया जाता है? तो इन्फ्लेशन रेट, स्फीति दर पे दिया जाता है। महंगाई किस तरह से बढ़ रही है, किस रेट पे बढ़ रही है होती है उसी पे दिया जाता है महंगाई भत्ता। 44 क्या है, the rate of interest is determined by, ब्याज की दर किस तरह से निर्धारित की जाती है? तो करेक्ट आंसर इसका option B Reserve Bank of India, किसके द्वारा निर्धारित की जाती है? जो हमारा रिजर्व बैंक है उसके द्वारा। नेक्स्ट 45 क्या है, blue revolution is related to, तो ये तो काफ़ी सिंपल है, ये किससे रिलेटेड है? फिश प्रोडक्शन से, मत्स्य उत्पादन से। नेक्स्ट 46 क्या है, which part of plant gives a saffron, पादप का कौन सा भाग हमें केसर देता है? 46 का ऑप्शन डी स्टिग्मा, वर्तिकाग्र इसका करेक्ट आंसर है। यहाँ से मिलता है सेफ्रॉन यानी कि केसर। Which part of human body is first highly affected by nuclear radiation, तो मानव शरीर का कौन सा भाग है जो नाभिकीय विकिरण के द्वारा सबसे पहले गंभीर रूप से प्रभावित होता है? तो न्यूक्लियर रेडिएशन अगर निकलती है तो उससे आपके बॉडी का पार्ट कौन सा अफेक्ट होगा सबसे पहले? तो इसका जो आपके पास करेक्ट आंसर होगा 47 का ऑप्शन सी, आपकी त्वचा। नेक्स्ट नेक्स्ट <clears throat> आपके पास क्वेश्चन क्या है 47 के बाद क्वेश्चन नंबर 48 क्या है, the waves used in sonography, sonography में प्रयुक्त तरंगे कौन सी है? 48 का option C ultrasonic waves correct answer इसका। तो सोनोग्राफी और इसे हम आम भाषा में क्या कहते हैं, अल्ट्रासाउंड। तो अल्ट्रासाउंड आपने काफ़ी बार सुना होगा। तो इसमें क्या होता है, आपकी जो अल्ट्रासोनिक वेव्स है उनका यूज़ किया जाता है और उससे विजुअल लिए जाते हैं हमारी बॉडी के अंदर के टिश्यूज़ की, जो आपका ब्लड फ्लो होता है उसकी, ठीक है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
फोर्टी नाइन के है which acid is use to remove the iron rust stains from clothes. वस्त्रों में लौहजंग के धब्बों को दूर करने के लिए कौन सी एसिड का हम यूज़ करते हैं? 49 का option A oxalic acid correct answer इसका। नेक्स्ट क्वेश्चन फिफ्टी क्या है, which country has recently inaugurated South East Asia largest solar power farm. तो किस देश ने भी हाल ही में आग्नेयी एशिया का सबसे बड़ा सौर शक्ति फार्म उद्घाटित किए हैं? तो करेक्ट आंसर इसका ऑप्शन बी वियतनाम के द्वारा। तो बात करें इसमें करंट अफेयर की, तो करंट अफेयर इसमें पूछे गए हैं सितंबर 2019 के। जितने भी करंट अफेयर वो सारे सारे सितंबर 2019 के इसमें पूछे गए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, who has recently become the first Indian women athlete to recommended for Padma Vibhushan. तो उनका नाम है मैरी कॉम। ये पहली भारतीय महिला है जिनका नाम पद्म विभूषण के लिए आ, के लिए सिफारिश किया गया है। ठीक है, अब तो इन्हें मिल भी गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है 52, Amit Sharma who has recently created history by making world biggest static website cheap flight cheap flights all dot com hails from which city. Amit Sharma जिन्होंने भी हाल ही में विश्व की सबसे बड़ी स्टैटिक वेबसाइट cheap flights all dot com बनाकर इतिहास रचा है, वे किस शहर के रहने वाले हैं? तो 52 का ऑप्शन ई दिल्ली इसका करेक्ट आंसर है। तो ये जो करंट अफेयर है सारे के सारे सितंबर 2019 के हैं। तो लास्ट वीडियो मैंने पूछा भी था जो करंट अफेयर है पुराने क्यों आ रहे हैं, उसका रीज़न क्या है। तो काफ़ी लोगों ने उसमें कमेंट किए थे और अच्छे कमेंट किए थे और सही रीज़न बताए थे। अगर आपने नहीं देखा तो आप लास्ट वीडियो को चेक कर सकते हो। नेक्स्ट आपके पास है इंग्लिश और हिंदी सेक्शन, तीन तीन क्वेश्चन इसके पूछे गए हैं। तो फर्स्ट इंग्लिश में क्वेश्चन क्या है, एंटोनिम पूछा गया है लग्जीरियंट का। लग्जीरियंट का यूज़ किया जाता है पौधों और बालों के लिए भी, ठीक है, जहाँ पे वो ग्रो करते हैं थिक और अट्रैक्टिव लगते हैं। तो यहाँ पे जो उसका एंटोनिम होगा, अपोजिट वर्ड होगा, वो रहेगा बैरन। बैरन का मतलब हो गया है बंजर, ठीक है। लग्जीरियंट हो गया ऐसी जगह जहाँ पे जो भी चीज़ें ग्रो करती है वो काफ़ी थिक होती है, अट्रैक्टिव होती है। बैरन हो गया जहाँ पे कुछ भी नहीं होता, बंजर। नेक्स्ट क्या है, the committee met to blank the team for the tournament. The committee met to select the team for the tournament. Committee इकट्ठा हुई क्यों? ताकि वो टीम सेलेक्ट कर सके टूर्नामेंट के लिए। नेक्स्ट 55 क्या है, वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन, आपको एक वर्ड चूज करना है किसके लिए, to do away with rule. तो इसके लिए जो एक वर्ड यूज करते हैं वो होता है एब्रोगेट। एब्रोगेट इसका मतलब क्या होता है, to do away with a rule, किसी चीज़ को करना किसी रूल, लॉ, नियम के साथ। नेक्स्ट, बेहद में कौन सा समास है? तो 56 का आपके पास जो करेक्ट आंसर है वो है ऑप्शन ए, अव्ययीभाव समास। फिफ्टी सेवन के है, वात्सल्य में पर्यायवाची नहीं है। तो वात्सल्य के इनमें से पर्यायवाची कौन सा नहीं है? तो ऑप्शन सी मेह, मेह इसका करेक्ट आंसर, ये इसका पर्यायवाची नहीं है। वात्सल्य का पर्यायवाची कौन कौन से हैं? स्नेह, नेह और प्रेम। नेक्स्ट और लास्ट क्वेश्चन क्या आपका हिंदी सेक्शन का, टाट उल्टना मुहावरे का क्या अर्थ है? मान लेते कोई बिजनेसमैन है तो उसकी क्या है, बिजनेस में लॉस हो जाता है तो उसका क्या हो जाता है, टाट उलट जाती है, यानी कि उसका क्या हो जाता है, दिवाला निकल जाता है। तो टाट उल्टना क्या हुआ, दिवाला निकलना, ऑप्शन नहीं इसका करेक्ट आंसर है। तो अगर आपको इस एग्जाम की पीडीएफ चाहिए और साथ ही साथ इसके ऑफिशियल आंसर की चाहिए तो आप हमें ज्वाइन कीजिए हमारे टेलीग्राम चैनल पे, उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो इस वीडियो के अपलोड होने के बाद ही मैं आपको उसकी पीडीएफ और, और जो ऑफिशियल आंसर की है वो वहाँ पे पोस्ट कर दूंगा। So thank you so much.